आज बहुत एक इंटरेस्टिंग पहलू लेके आया हूँ उस केस का जो आज की डेट में फाइल हुआ है Mathura कोर्ट में। और एक पार्टी के लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि चलो इसकी भी शुरुआत हो गई, इसकी भी मामला कोर्ट में जाएगा, हम लड़ेंगे, हम जीतेंगे और संवैधानिक तरीके से जो बनता है वो हम हासिल करेंगे। संवैधानिक बोल रहा हूँ, वरना जायज़ और हक वाली बात होती तो कोर्ट में जाने की ज़रूरत नहीं समझ में आ रही मुझे। लेकिन ठीक है, जो कोर्ट देगा वो सबकी समझ से देगा, सबको आ, किसी के साथ गलत किए बिना देगा, सेकुलर तरीके से। क्योंकि अगर संवैधानिक तरीके से चलेंगे तो हमें कोर्ट के पास जाना चाहिए, आपसी विवाद से बचना चाहिए। खैर, तो पहले न्यूज़ की वो लाइन पढ़ के सुना देता हूँ। Plea filed in Mathura court seeks removal of Idgah Masjid from Lord Krishna's birth place. जो Mathura कोर्ट में प्ली फाइल की गई, याचिका डाली गई है, वो ये उसमें ये रिक्वेस्ट की गई है कि idgah मस्जिद को हटा दिया जाए कृष्ण की बर्थ प्लेस से, लॉर्ड कृष्णा की बर्थ प्लेस से हटा दिया जाए, ठीक। और ऐसा इसलिए कहा जा रहा है और ये एलिगेशन लगाया जा रहा है कि औरंगजेब के समय पे जब उसने रूल किया 1658 से 1707 तक, 1707 तक, उसके बीच का जो टेन्योर था उसका, उसमें उसने बहुत सारे हिंदुओं के धर्म स्थलों को नष्ट किया है, डिस्ट्रॉय किया है। जब 1669 से 1670 तक, 1670 तक की बात कर रहा हूं मैं, उसके बीच उसने एक साल के दौरान उसने मस्जिद बना दी। और अब यहाँ के लोगों का मानना ये है कि वैसे डिस्प्यूट पुराना ही है, कोर्ट में फाइल करने वालों का ये मानना है कि वहाँ पे गलत जगह बनी है और हम बर्थ प्लेस पे मस्जिद बर्दाश्त नहीं कर सकते, हटाई जाए। वैलिड है। फिर अब कूद पड़ते हैं owaisi साहब। भाई दूसरा पक्ष भी तो सुनना जरूरी है, बहुत जरूरी है। owaisi साहब क्या कहते हैं सुन लेते हैं। owaisi साहब का ये कहना है, ये रिक्वेस्ट है, ट्विटर पर डाली है कि place of worship act 1991 forbids conversion of a place of worship. ये कहते हैं कि वो अलाउ नहीं करता, वो एक्ट अलाउ नहीं करता कि किसी प्लेस ऑफ वर्शिप का कन्वर्जन हो, जैसे मस्जिद हटा के मंदिर बना दी जाए, ये अलाउ नहीं करता। तो उस हिसाब से तो राम मंदिर में भी ये बात आप उठाए होंगे और आपको समझ जाना चाहिए कि ये बात वहाँ कितनी एप्लीकेबल रही, तो यहाँ कितनी एप्लीकेबल रहेगी। खैर, दूसरी चीज़ ये कहते हैं, उसी में आगे आप पढ़ भी सकते हैं, the home ministry is entrusted with administration of this act, कि मतलब अब वो देखे होम मिनिस्ट्री की इस एक्ट का पालन हो। और what will be the response be in court, Shahi Idgah trust and Shri Krishna Janmasthan Seva Sangh resolve the dispute in October 68, 1968 अक्टूबर में ये इशू रिसॉल्व हो गया था। तो अब ये कह रहे हैं कि अब रिवाइव क्यों किया जाए भाई, जब हम ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज़ कर चुके हैं। तो दोनों पार्टियां, जो दोनों पार्टियां आज पार्टी बनी हुई हैं कि मस्जिद हटा के मंदिर बनाने का जो प्ली डाली गई है, मतलब मंदिर बनाने की नहीं, कम से कम मस्जिद हटाने की प्ली डाली गई है। तो owaisi साहब ने दो तीन पेजेस के डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं जिसमें वो ये कहना चाहते हैं कि यही वो बेसिक प्रूफ है जिसके तहत मैं ये बात क्लेम कर रहा हूँ कि यहाँ लिखित में है और उन दोनों पार्टियों के सिग्नेचर्स भी हैं। मैंने ये तीनों पन्ने अच्छे से पढ़े हैं और जिसके तीसरे पन्ने पे वो सिग्नेचर्स हैं और लिखा हुआ है शॉर्ट में कि बाउंड्री कहाँ तक है, लेकिन यहाँ मुझे कोई खोट नज़र आई, बहुत बेसिक फॉल्ट नज़र आया। शायद हो सकता है कि मेरी उतनी समझ ना हो लीगैलिटी की और लीगल टर्म्स की, शायद मैं नहीं समझ पाया हूँ, लेकिन इसको पढ़ के मुझे ये समझ में आ रहा है। मैं मार्क कर दूंगा, आप एग्जैक्टली वहाँ देख लीजिएगा। यहाँ पे एक जगह लिखा है, यहाँ आप इसके नंबर वन पॉइंट पर पढ़िए, देखिए ध्यान से, the northern and the southern wall of Idgah, कुछ आ, जो भी लिखा है, कुछ ही कुर्सी, कुछ ही कुर्सी shall be extended towards the eastern side up to the railway land. The expense shall be borne by the Masjid Trust. Outside the northern and the southern wall, the area occupied by Muslim shall be evacuated on behalf of the trust and handed over to the Janmasthan Seva Sangh. मतलब यही कहना चाहते हैं कि दूसरे नंबर पे कि जो नदन और सदन वॉल के बाहर का जो एरिया है वो मुस्लिम्स इवैक्यूएट करेंगे, खाली करेंगे और जन्म स्थान को दे दिया जाएगा। ठीक। और पहले पॉइंट पे ये कह रहे थे कि नदन और सदन वॉल तक का जो एरिया है वो जहाँ तक रेलवे लाइन तक एक्सटेंड होता है वो पूरा मस्जिद का है और नदन और सदन के बाहर का दे दिया जाएगा उसको, जन्म स्थान को। लेकिन तीसरे पेज में जो लिखा है, मुझे चीज़ समझ में नहीं आ रही है कि सिर्फ यही चीज़ क्यों मेंशन की हुई कि बाउंड्री ऑफ Masjid Idgah, ठीक, ईस्ट में रेलवे लाइन तक, वेस्ट में चबूतरा जन्म स्थान। अब चबूतरा जन्म स्थान मस्जिद का एरिया कैसे हो सकता है? ठीक है, टर्मिनोलॉजी पे ध्यान दीजिए आप अभी कि बता तो रहे हैं कि हमारा है, मस्जिद का है, लेकिन नाम है चबूतरा जन्म स्थान। तो ये चबूतरा ले रहे हैं, नॉर्थ का ग्राउंड जन्म स्थान ले रहे हैं, साउथ का ग्राउंड जन्म स्थान बैंक कटरा केशव देव मथुरा टन, ये सब ये अपनी बाउंड्री बताई जा रही है। लेकिन जन्म स्थान की बाउंड्री कहाँ है ये बताई नहीं गई है, इसको भी तो डिफाइन करना था। फिर सीधे यहाँ पे सिग्नेचर्स दिए हुए हैं इन दो महानुभावों के, और क्या सोच के डील कर ली गई मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और उस वक्त किसकी सरकार थी आप समझिए, कोर्ट ने क्यों नहीं इंटरफेयर किया, अब क्या दलीलें दी जाएंगी, क्या पक्ष रखा जाएगा, ये जुडिशियल मामला है, उस पर मैं नहीं बोलने वाला कुछ। लेकिन इस समझौते में घपला है। owaisi साहब की जो रिक्वेस्ट है कि 1991 के एक्ट के हिसाब से कन्वर्जन नहीं होना चाहिए, मैं कितनी बड़ी हिपोक्रेसी है, आप ये समझने की कोशिश करिए इन लोगों की कि यहाँ तो इनको वो समझ में आ रहा है ना इंडिया में, क्योंकि यहाँ पे अब कहेंगे कि हम इंडियन हैं तो इंडिया की बात करेंगे, यहाँ पे ये सब कुछ चलता है, प्लेसेस कन्वर्ट नहीं कर सकते। लेकिन ये जिन लोगों को ग्लोरीफाई करते हैं, अपना पूर्वज मानते हैं ना, औरंगज़ेब, अकबर, बाबर, मीर जाफर, जितने भी हैं, जितने भी इनके पूर्वज हैं, ये जिनको मानते हैं, जो मुग़ल आए थे, जो टर्की से थे, जो यहाँ वहाँ से आए थे, उन्होंने जब प्लेस ऑफ वर्शिप को कन्वर्ट करके हमारी ज़मीन पे अपने मस्जिद बना दिए, उनकी बात कर रहा हूं, वो इन लोगों को मंजूर है, ठीक। हम अपनी ज़मीन पे अपना मंदिर बना दें। मुगलों द्वारा किए गए अत्याचार की अगर निशानी को हम मिटाना चाहते हैं, जायज़ तरीके से लेना चाहते हैं, तब आपको याद आ रहा है कि प्लेस ऑफ वर्शिप को कन्वर्ट नहीं करना चाहिए, और आप खुद जाके मंदिर तोड़ रहे हैं। आप करें तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपके नैरेटिव को सूट करता है, आपकी आइडियोलॉजी को सूट करता है। कोई और जायज़ तरीके से कोर्ट में अगर बात पहुंचा दे तो आप ये रिक्वेस्ट लेके पहुंचते हैं कि इस एक्ट के तहत आप ऐसा नहीं कर सकते। वो बात कोर्ट देख लेगी, आप जजमेंट देने वाले नहीं होते, आप सिर्फ कोर्ट में अपना पक्ष लेके जा सकते हैं, जजमेंट नहीं सुना सकते। खैर, मैं चाहता हूँ जनता की क्या राय है। मेरा अपना ओपिनियन यही कहता है कि राम मंदिर के बाद काशी, Mathura ये हम लेना चाहते हैं, ये हमारी इच्छा है, लेंगे, लेके रहेंगे, जायज़ तरीके से लेके रहेंगे, कोर्ट के माध्यम से ही लेके रहेंगे, क्योंकि अगर आप गलत होंगे तो कोर्ट नहीं देगा आपके पक्ष में फैसला, अगर आप सही होंगे तभी फैसला देगा। पहली चीज़ ये समझने वाली बात है। और दूसरी चीज़, आपको खुद समझना चाहिए कि हम इन्वेडर्स का साथ क्यों दे रहे हैं, हम उनका पक्ष लेके क्यों खड़े हैं। मतलब आज़ादी के बाद की तो कोई घटना के ऊपर हम लोग वो नहीं उंगली उठा रहे कि आपने उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद या फिर आपने खुद bharat में रहने वाले मुसलमानों ने कुछ बनवाया और हम उसको तोड़ के मंदिर बनवा रहे हैं, कुछ और बनवा रहे हैं, तो इसमें आपत्ति हो सकती थी। लेकिन जो चीज़ उस वक्त से चली आ रही है, जिन्होंने इतनी प्रताड़ना की, आपके भी पूर्वजों को टॉर्चर किया, कन्वर्ट करके मुसलमान बना दिया, इतना सारा अत्याचार उनको सहना पड़ा और आप उनका पक्ष ले रहे हैं, तो ये आपकी कहीं ना कहीं दकियानूसी, कमज़ोर, हिपोक्रेट और इन्हीं तरीकों की नेगेटिव थॉट प्रोसेसेस, थिंकिंग, तो ये आप उसके शिकार होंगे, हम लोग नहीं। हम लोग और सप्रेस होना बर्दाश्त नहीं करेंगे। खैर, मैं जानना चाहता हूँ जनता क्या राय है, मैं जानना चाहता हूँ कि कौन-कौन इस वीडियो को शेयर करेगा। भाई शेयर जरूर करना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।